अस्सलाम वालेकुम, कैसे हैं आप सब। आज की इस वीडियो में हम बनाने वाले हैं chicken kaleji karahi। तो चलें स्टार्ट करते हैं। chicken kaleji karahi बनाने के लिए हमने लिया है एक कढ़ाई में कुकिंग ऑयल, साथ ही साथ उसमें शामिल कर दिया है वन टेबल स्पून अदरक लहसुन का पेस्ट और चार अदद टमाटर बारीक काट के, टू टीस्पून कुटी हुई लाल मिर्चें और वन टीस्पून नमक। अब टमाटरों को पहले अच्छी तरह से गला लेंगे। जब टमाटर अच्छे से गल जाएंगे तो उसके बाद अब हम इसमें शामिल करेंगे चिकन की कलेजी। टमाटर हमने इसलिए पहले गलाएंगे, कलेजी चिकन की बहुत ही जल्दी से तैयार हो जाती है और गल जाती है। टमाटर गल नहीं पाते और कलेजी गल जाती तो टमाटर खड़े खड़े नज़र आते कढ़ाई में। अब हम इसमें शामिल कर देंगे चिकन की कलेजी और चिकन की कलेजी को अब हम चार से पाँच मिनट तक बग़ैर पानी डाले अच्छी तरह से उसकी भुनाई कर लेंगे टमाटरों के साथ। जब अच्छे से इसकी भुनाई हो जाएगी तो उसके बाद अब हम इसमें शामिल करेंगे वन टीस्पून पिसी हुई काली मिर्चें और पाँच से छः अदद हरी मिर्चें। नमक और मिर्चें आप लोग अपने टेस्ट के हिसाब से कम और ज़्यादा कर सकते हैं। अब हम इसे चार से पाँच मिनट के लिए दम पे रखेंगे। कलेजी हमारी वैसे बहुत अच्छे से गल चुकी है। चार से पाँच मिनट बाद मैंने इसका फ्लेम ऑफ कर दिया है। कलेजी हमारी अब ये तैयार है। आप लोगों को ये chicken kaleji karahi की recipe कैसी लगी मुझे कमेंट बॉक्स में ज़रूर बताइएगा। वीडियो पसंद आए तो उसे like and share ज़रूर कीजिएगा। अपना ख्याल रखिएगा। अल्लाह हाफिज़।